आसानी से खेला एक रन के लिए सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ तेज गेंद बाजी को खेलना फसंद करता है ये बल्ले बाज अच्छा शार्ट बस सिंगल ही मिलेगा खराब शॉर्ट सिलेक्शन बिल्कुल समझ नहीं पाए गेंद को गेंद बाज अच्छी ले में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं ये पिछ मेरे हिसाब से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेंद बाजी दोनों के लिए और शॉट को मिस किया और गेंद सीधा बल्ले बाज की बॉड़ी पे लगी स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनद उठा रहे हैं नो बॉल्ल काफी निराश होंगे बोलर अपने आप से हाँ चलिए देखते हैं क्या बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इन कर पाएंगे और ये मैक्सिमम गेंड जाएगी बाउंडरी के ऊपर से चक्के के लिए तेज गेंड बास को लाया गया है आसानी से केला एक रून की दीए आसानी से केला एक रून की दीए अपने आप से अधिया गेंड बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बड़े शॉट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय पिताना होगा ओ जबर्दस गेंड बाज यह ऐसी बोलिंग को खेलना नामुम्किन बल्ले बाज पिछली गेंड पर बड़े अनकमफर्टबल लगे बड़िया बोलिंग बल्ले बाज को परिशानी में डाल रहे हैं यहां पर बल्ले बाज जरूर पिछली गेंड के बारे में सोच रहे होंगे ओ जबर्दस गेंड बाज यह ऐसी बोलिंग को खेलना नामुम्किन बड़े शॉट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय पिताना होगा मिल गया हुए केब वह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खेलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली के रफतार है इनके पास अपनी पारी के शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बाज को अधिया गेंड बिलकुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बल्ले बाज पिछली गेंड पर बड़े अनकमफर्टबल लगे गेंड बाज लाइन से चुके और वाइट बॉल का इशारा करारा शुर्ट बल्ले बाज को और ये चेरन तो बहुत ही बहतरी गेंड बाजी बल्ले बाज को बिलकुल परिशान करते हुए यहां पर बल्ले बाज ज़रूर पिछली गेंड के बारे में सोच रहे होंगे खराब शॉर्ट सेलेक्शन बिलकुल समझ नहीं पाए गेंड को गेंड बाज अच्छी ले में लग रहे हैं क्या यह विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं बहुत अच्छी रॉनिंग बेट्विन दुविकेट्स वह गेंड सीधा स्टांश में लगी है बढ़िया थ्रोग बनले और गेंड में कोई संबर्ग नहीं अंपायर का इशारा लेकपाइज किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं और ये गेंड हवा में आसानी से खेला एक रॉन के दूए स्पिनार आया है अटैक में पाउर प्ले की समाप्ती कफ्तान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ड सेर्कल के बाहर रख सकते हैं हवा में खेला है ये शॉर्ट आसानी से खेला है एक रॉन के लिए खूब सूरत फ्रो बिल्कुल स्टम्स के उपर हवा में खेला है ये शॉर्ट और बॉल सीदा फील्डर के पास और ये आउट काफी निरास लग रहे है अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोर आए चतुराई से गेन बाजी कर रहे है गेन बाज पूरी तरह से चूग गए बढ़िया गेन बाजी गेन बाज अच्छी लेह में लग रहे है क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा काफी मेहनत करनी पड़ी ये थ्रो कलेक करने में स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये और ये गेन हवा में सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं और सटिक थ्रो की अपेक्षा थी यहां पे पूरी ताकत से खेला गया है ये शौर और ये पूरे छे रन तेज गेन बाज को लाए गया है दूसरे चोर से अच्छा शौट है ये बहुत ये अच्छा शौट और गेन सीधा सीमा रेका के बार गेन बाजों को ज्यादा अनुशासन से गेन बाजी करनी होगी अब बढ़िया गेन बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अनकमफरटबल लगे चतुराई से गेन बाजी कर रहे है गेन बाज गेन बाज अच्छी ले में लग रहे है क्या ये विकेट ले पाएंगे चली दिखते हैं कराना शॉर्ट मनले बाज का और ये छे रन और जबरदस गेन बाजी ऐसी बोली को खेलना ना मुमकिन बड़े शॉर्ट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय पिताना होगा ठीक से टाइम नहीं कर पाएं वहाँ बल्ले बाज को बिलकुल आइडिया नहीं था उस गेन को कैसे खेले बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफर्टबल लगे गरारा प्रहार बल्ले बाज का छे रन के लिए तकड़ा शार गांफिदेंसे वर्बूर जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है अवा में दे मारा है भीमी गेन इस पिछ पेक अच्छा विकल्प होगा बल्ले के बीच से निकला ये शौर्ट क्राउड में जा गिरेगा ओ जबर्दस गेन बाज ये इसी बोलिंग को खेलना ना मुमकिन बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफरटबल लगे लेकिन अंपाय ने दिया नॉट आउट और वो अंपाय के डिसिजन से सहमत है ला जवाब गेन बाजी पूरी तरह से चक्मा दिया बल्ले बाज को और ये गेन बाज अपनी अंदाज में सेलिबरेट करते हुए अपनी पारी के शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बाज को बहुत ही बहतरी गेम बाजी बल्ले बाज को बिल्कुल परिशान करते हुए यहां पर अलिया गेन बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज गेम बाज अच्छी लेह में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं बल्ले बाज के फुट वर्क पे सवाल उठाते हुए गेम बाजी बहुत ही बढ़िया बल्ले बाज जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे ओ जबर्दस गेन बाजी ऐसी बोलिंग को खेलना नामुम्किन स्पिनर वापस आए है गेन बाजी के लिए गेन बाज अच्छी ले में लग रहे है क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं अपीर लेकिन अंपायर ने दिया नौट आउट और वो अंपायर के डिसिजन से सहमत है और ये गेन हवा में बड़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब गेन बाज अपने प्रिफॉर्ड एंड से गेन बाजी करते हुए बाल बाल बचे बल्ले बाज बहतरी गेन बाजी बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफरटबल लगे बल्ले बाज ने लाइन मिस की और गेन जाके लगी बाड़ी पे और ये मैक्सिमम गेन जाएगी बाउंडरी के उपर से चक्के के लिए स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनद उठा रहे हैं अच्छी गेन बल्ले बाज ने काफी लेट रियाक किया और गेन जाके शायद बाड़ी पे लगी है गेन बाजी में बदलाओ तेज गेन बाज वापस आते हुए आसानी से खेला एक रन के लिए बढ़िया बैक आप इसे कहते है गेम अवेरनेस अन्तिम ओवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपोर्टन्ट होगा चौका बेटरी शौर्ट बनले बाज द्वारा दर्शकों ने बड़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही होने ओ ये गेन तो लगी होगी आजीब पोजिशन में आ गए थे बल्लेबाज भूल लगी बल्लेबाज को आज आशा करते गंभीर ना हो धीमी गेम इस पिच पेक अच्छा विकल्प होगा बल्लेबाज ने लाइन मिस की और गेन जाके लगी बॉड़ी पे अच्छी गेन बल्लेबाज ने काफी लेट रियाक किया और गेन जाके शायद बॉड़ी पे लगी है गेन बाजी में बदलाव तेज गेन बाज वापस आते हुए और ये छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच्छ दोनों बल्लेबाज एक दूसरे को मबारक देते हुए अपनी जीद की खुशी मनाते हुए अचे ये घड़ेगर और ये खुशी मनाते हुए झाल झाल